आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Briefly mention the changes in the human ovary which take place under the influence of FSH. पूछा गया है कि ह्यूमन ओवरी में क्या चीज़ चेंज होता है जब हार्मोन FSH जो है वो टेक प्लेस करता है। FSH कौन सा हार्मोन है? तो ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है। आप नाम नाम से ही समझ सकते हो कि ये फॉलिकल्स को स्टिमुलेट करता है, यानी फॉलिकल्स के ग्रोथ और डेवलपमेंट में ये हेल्प करता है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे FSH जो है वो कहाँ प्रोड्यूस होता है। तो FSH जो है ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के फर्स्ट फेज, जिसको फॉलिक्यूलर फेज के नाम से भी जाना जाता है, उस फेज में प्रोड्यूस होता है, जो कि कब तक रहता है? तो ये फोर्टीन्थ डे तक चलता रहता है फ्रॉम जीरो डे। और यहाँ पे क्या होता है, फॉलिकल्स जो है वो धीरे धीरे बनने लगते हैं। पहले वो आता है सबसे छोटा फॉलिकल्स, जो क्या बनाता है, वो जो जीरो डे पे कहलाता है प्राइमरी फॉलिकल। फिर यही फॉलिकल जो है वो थोड़ा बड़ा हो जाता है और बनाता है सेकेंडरी फॉलिकल, जिसके साइड में और सारे लेयर्स आने लगते हैं और ये बड़ा होके बन जाता है सेकेंडरी फॉलिकल। फिर यही फॉलिकल जो है फिर एनलार्ज होता है और फिर बनाता है टर्शियरी फॉलिकल, जहाँ पे सेल्स जो है वो ग्रेनुलोसा सेल्स, साइड वाले सेल्स को क्या कहे जाते हैं, इस वाले सेल्स को ग्रेनुलोसा सेल्स के नाम से जाना जाता है। और ये सेल्स जो है वो पूरी तरीके से कवर करते हैं और बीच में जो है ओवम फॉर्म होने लगता है और ये होता है हमारा टर्शियरी फॉलिकल। फिर आता है सबसे बड़ा फॉलिकल, जो कि ग्राफियन फॉलिकल के नाम से जाना जाता है और जिसके बीच में ओवम जो है वो एकदम से प्रोटेक्टेड रहता है। और यहाँ पे एक अनयूजुअल बात ये है कि यहाँ पे एक दूसरा कैविटी, फ्लूइड फिल्ड कैविटी जो है वो प्रोड्यूस होता है और उस कैविटी का नाम होता है एंट्रम, जहाँ पे क्या होता है फ्लूइड फिल्ड रहता है और ये प्रोवाइड करते हैं कि शॉक प्रोटेक्शन जो ग्रोइंग ओवम है। फिर क्या होता है कि 14 डे पे ये जो ओवम है वो ग्राफियन फॉलिकल से निकल के बाहर आ जाता है और इसी वजह से 14 डे को क्या कहा जाता है, 14 डे को ओव्यूलेशन डे कहा जाता है, जहाँ पे ओवम जो है वो ग्राफियन फॉलिकल से बाहर आ जाता है। और इस पूरे फेज में क्या है कि FSH जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज्ड रहता है। यहाँ मान लीजिए अगर हम लोग FSH का ग्राफ बनाते हैं तो FSH जो है ये बहुत हाई रहता है और ये जाके 14 डे पे एकदम से पीक ग्रांट करता है। और 14 डे जाने के बाद जो ओवम है, जब फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो फॉलिकल्स जो है वो दो धीरे धीरे डीजेनरेट करने लगते हैं और कॉर्पस लूटियम बन जाते हैं। और यही दो डीजेनरेटिव फॉलिकल्स है वो क्या होता है, फिर से ड्रेन आउट हो जाता है, जैसे कि हमारे डेली बेसिस में मेंसेस प्रोड्यूस होते हैं हर मंथ में। तो यहाँ पे FSH का बात किया गया है तो FSH मेनली फॉलिकल को स्टिमुलेट करता है, इसीलिए इस फेज में FSH सबसे ज़्यादा हाई रहता है पूरे जो फॉलिक्यूलर फेज है, और फॉलिकल्स को बनाता है, जैसे कि कितने सारे follicles, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicles और ग्राफियन फॉलिकल। यहाँ पे स्पेलिंग लिख लेते हैं, ये है ग्राफियन फॉलिकल, जहाँ पे बीच में एंट्रम जो है फ्लूइड फिल्ड स्पेस वो दिखाई देता है और फिर धीरे-धीरे इसका लेवल जो है वो डिक्रीज कर जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।